प्रसाशन की कारवाही के बाद भी अपनी आदत से बाच नहीं आए दुकानदार आखिर के स्खटना का इंदजार है सीक्री के दुकानदार गरेबे पुत्र अली सेर को आपको बता देख के गरेबे पुत्र अली सेर्वाजान मुहम्मद नूरे पुत्र गरेबे ने अपनी दबंगई के चलते अपनी दुकान पूर्व माध्यमिक विद्याल सीक्रीप परिसर्बवन से सटा कर रख लिया है इस कुरोना जैसी महामारी के दौरान पूरे भारत में लॉक्टाउन के स्थिती है और किसी को असुविधान हो इसलिए सब जगे पर एक समय निर्थारित है लेकिन ये दुकान सुबह खुल जाती है और शाम को बंध होती है जिससे इस दुकान पर दरजनों लोगों की भीड़नावशक बनी रहती है इस सिक्षेत्र के मासूम बच्चों को खत्रा बना रहता है यदि ये दुकान विधाले परिसर से हटाई नहीं गई तो करोना जैसी महामारी के बाद बच्चों के शिक्षन कारे में बाधा आएगी किसी दिन यहां एक समस्या बड़ी हो सकती है भीड में लोग बिना मास्क गम छाया रुमाल से मूँ को ढखके ही इस दुकान पर बने रहते हैं इससे जाहिर होता है कि या तो दुकान दार दबंकी स्म के हैं तो प्रशासं की सुनते नहीं या वेहिस महामारी को बढ़ावा देकर सकार की मंसा पर पानी फेरने में लगे हुए हैं कई बार तमबोर पुलिस के दुकान बन भी कराई गई है लेकिन पुलिस की हटते ही फिर से वही होता है इस करोना जैसी महामारी में एक तरफ देखा जाए तो देश के या शस्वी प्रधानमंत्री सहेत उतर प्रदेश के मुखिया श्री आदितिनात जी योगी जी जनता वसमाज के प्रती चिंतित हैं जनता की समस्या पर चिंतन करते हैं उतर प्रदेश के समय समाच से वी अपनी जान को जोखिम में डाल कर जनता के बीच जाते हैं। और दूसरी और इस कुरोना महामारी में सकार के नियम कानून को ताक पर रखकर पूर्व माध्यमिक विद्याल से करसे सटा कर अपनी दुकान चला रहे गडीबे पुत्र अलेशेर भीड एकत्रिक करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि ये एक दिन का नहीं रोज का काम है लेकिन ग्राम सभा में राजनीती के चलते ग्राम प्रदान भी खामोश हैं। इस महामारी में भी राजनीती है कि कहीं वोट न चली जाए। क्या ये करना समाज के हिद में है।